हेलो स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे। चलिए डील करते हैं आज व्हिटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशंस को। इसके पहले वाले क्लास में हमने फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन नहीं, क्लासिफिकेशन पढ़ाया था स्टैटिक्स के फॉर्म में। वो वीडियो आपको मिल जाएगी, आपने देख रखी होगी। ठीक, चलते हैं यहाँ पे आज के बाद ये क्लास डील करने के बाद आपके पास कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं बचेगा कि आप व्हिटेकर के क्लासिफिकेशन सिस्टम से नहीं कर सकते हैं। तो वीडियो की लास्ट तक बने रहिएगा ताकि हम आपको थ्योरिकल एंड एमसीक्यू वाले जितने भी मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस हैं उनको आसानी से डील करना सिखाऊंगा कि कैसे बनते हैं एमसीक्यू हमारे पॉइंट्स के अंदर से। तो बने रहिएगा हमारे साथ अपने टॉपिक के। ठीक, तो ये देखो ऐप है, ये क्या है मेरा, ये ऐप है जो स्पेशली आपको एक बेस्ट लर्निंग एक्सपीरियंस देता है। जितने स्टूडेंट्स ऐप को ऐप को इंस्टॉल करके जितने लोग पढ़ाई कर रहे हैं ना, वो एकदम मजे से पढ़ाई कर रहे हैं। ऐसे ऐसे कई Course, मतलब आप जिस Course में हो ऐसे ऐसे कई Course, 50 से ज्यादा Course मेरे इस एप्लीकेशंस पे आने वाले दिनों में कंप्लीटली आपको मिलने लगेंगे। हर एक आप क्लास 9 से लेकर एमएससी तक, यूपीएससी तक आने वाले दिनों में हम आपके लिए एलटी ग्रेड, टीजीटी, पीजीटी के लिए भर भर के मटेरियल देंगे। आपको कोई डाउट नहीं होगा क्योंकि हम आपके साथ बेस्ट लर्निंग एक्सपीरियंस शेयर करना चाहते हैं। हमारा दायित्व हमको जॉब नहीं करना, हमको केवल पढ़ाना है। तो बेस्ट कैसे पढ़ाना है वो ढूंढना है। क्या बनाना है, बेस्ट कैसे पढ़ाना है वो ढूंढना है। चाहे मेरे ऑफलाइन सेंटर्स हो, चाहे मेरे ऑनलाइन सेंटर्स हो। ऑनलाइन सेंटर में आप हो, ऑफलाइन सेंटर में बच्चे पढ़ाई कर रहे होंगे। ठीक, चलते हैं अपने इंट्रोडक्शन पॉइंट्स को डील करते हैं आज के इस सेशंस में कि व्हिटेकर के क्लासिफिकेशन सिस्टम में क्या मिलता है, क्या इंट्रोडक्शन है, हर एक पॉइंट्स को डील करेंगे। देखो क्या कह रहा है कि जो व्हिटेकर के क्लासिफिकेशन सिस्टम होते हैं, क्या व्हिटेकर का जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो बनाया गया है स्पेशली किसके, किसी भी ऑर्गेनिज्म के, क्या किसी भी ऑर्गेनिज्म के स्पेशल इवोल्यूशन, क्या बोलते हैं, इवोल्यूशंस बोलते हैं उसको, इवोल्यूशनरी चेंजेस के आधार पे बनाए गए हैं। मतलब कि हमारे पास जो इतने भी एनिमल्स हैं उस एनिमल्स के अंदर क्या होगा, इवोल्यूशंस होगा, ठीक, उनमें जैव विकास होगा। जैव विकास के बाद जो परिवर्तन हो रहे हैं, जो चेंजेज आ रहे हैं, उस चेंजेज को देखते हुए व्हिटेकर ने अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम को प्रपोज किया था। ये चीज आप याद रखिएगा। ठीक, अलग-अलग वैज्ञानिकों ने क्या, अलग-अलग जो बायोलॉजिस्ट थे, ठीक, जैव वैज्ञानिक थे, अलग-अलग बायोलॉजिस्ट ने इसे अलग-अलग तरीके से रिप्रेजेंट किया। कुछ ने इस अ, अ, पूरे क्लासिफिकेशन सिस्टम को बेहतर माना और कुछ ने डिफरेंट वे में भी अपने सारे क्राइटेरिया को रिकमेंड किया। लेकिन आगे बढ़ते हैं, अ, इवन यहां तक कि हमारे पास जो हमारे ग्रीक फिलोसफर थे, क्या थे, ग्रीक फिलोसफर थे, ठीक, जिसका नाम था अरिस्टोटल। अरिस्टोटल को कौन नहीं जानता है? क्या अरिस्टोटल को कौन नहीं जानता है? अरस्तु को कौन नहीं जानता है? Zoology पढ़ने वाला एक एक बच्चा, बायोलॉजी पढ़ने वाला एक एक बच्चा, हर लोग, हर एक स्टूडेंट, हर एक बायोलॉजिस्ट सब जानते होंगे अरस्तु को। अरिस्टोटल को हर कोई जानता है, क्योंकि हमको पता है कि फादर ऑफ बायोलॉजी जब की बात आती है, क्या आती है? फादर ऑफ बायोलॉजी की बात आती है, ठीक, तो वो हमारे पास निकल के आते हैं कौन? हमारे अरिस्टोटल। अब बात करें अरिस्टोटल के क्लासिफिकेशन बेसिस पे, तो अरिस्टोटल ने क्या किया था कि बेसिस किया था हैबिटेट के बेसिस पे, ठीक, कि उनके हैबिट कैसे होते हैं, ठीक, वो रहते कहाँ हैं, वो लैंड पे रहते हैं, वाटर पे रहते हैं या फिर हवा में रहते हैं। यानी हमारे पास जो ग्रीक फिलोसफर हमारे अरिस्टोटल होते थे वो अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम को दिए, तो स्पेशली वो हैबिटेट के बेसिस पे दिए कि आने वाले ऑर्गेनिज्म या जो ऑर्गेनिज्म पाया जा रहा है वो किस आधार पे अपनी मार्फोलॉजी को ट्रेन करता है, यानी उसकी हैबिट एंड हैबिटेट्स क्या है, वो लैंड पे होगा, जमीन पे रहता है, पानी में मतलब इक्वेटिक होगा, टेरेस्ट्रियल होगा या फिर वो एयर में रहता है। ये अरिस्टोटल की कहानी थी। अब बात करते हैं कुछ और कहानी। अरस्त हमारे पास विटेकर हो गए, अरिस्टोटल हो गए, अब आते हैं लीनियस भाई साहब। लीनियस ने क्या किया? लीनियस ने टू किंगडम सिस्टम को प्रपोज किया। क्या किया? टू किंगडम क्लासिफिकेशन को प्रपोज किया और इनके पूरे टू किंगडम सिस्टम में हमारे पास क्या आते बताए गए कि भाई साहब दुनिया के जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी प्लांट्स हैं, वो उनके दो ही कैटेगरी होते हैं, यानी एक प्लांटी बताया गया, दूसरा किंगडम एनिमिलिया बताया गया। यानी जितने भी ऑर्गेनिज्म हमारे वर्ल्ड वाइड पाए जाते हैं वो स्पेशली दो ही कैटेगरी में नजर आएंगे, या फिर वो एनिमल होंगे या फिर वो प्लांट होंगे। दो ही कैटेगरी था। किसके बेसिस पे? लीनियस के बेसिस पे। तो कभी भी आए तो आप ध्यान दीजिएगा, यदि आपसे सिंपल से छोटा सा क्वेश्चन पूछेगा कि बता भाई कि जो टू किंगडम सिस्टम है क्या है, टू किंगडम सिस्टम है, इसको कौन प्रपोज किया था, तो आपको पता होना चाहिए कि लीनियस ने उसे प्रपोज किया था। आगे बात करते हैं, अगला बोल रहा है कि जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो लॉन्ग टाइम तक नहीं चला। क्या? जो क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो लॉन्ग टाइम तक नहीं चला और ये डिफरेंट भी क्लियर नहीं करा पाया किसके बीच, यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक के बीच, ठीक, और मल्टीसेलुलर और यूनिसेलुलर के बीच। और आगे चल के ये स्पेशली क्या बताया गया कि यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक के बीच नहीं बताया गया, उसके बाद यूनिसेलुलर मल्टीसेलुलर के बीच नहीं बताया गया, केवल एक ही रेंज उनका था, क्या, Photosynthesis and non photosynthetic animals, यानी वो बताया गया कि जो फोटोसिंथेटिक हमारे ऑर्गेनिज्म होंगे और नॉन फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म होंगे, दो क्राइटेरिया देखने के लिए मिलेगा किसी भी ऑर्गेनिज्म के ग्रुप के अंदर। ठीक, ये चीज बताया गया, कौन हमारे बताया? भाई साहब लीनियस। ठीक, बढ़ते हैं आगे। जब आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास बेसिस और आते हैं कि हमारे पास और प्लेसमेंट बताया गया, the placement of living things. हमारे पास जितने भी लिविंग थे, चाहे प्लांट्स की बात करें चाहे एनिमल्स की बात करें, उनके किंगडम को हम लोग जस्टिफाई नहीं कर पाए, यानी एनिमल और प्लांट्स को भी क्लासिफाई नहीं करा पाए सही से कि हमारे एनिमल्स कौन होगा कौन प्लांट्स होगा, क्योंकि उसकी सारी क्राइटेरिया को लीनियस ने सही तरीके से रिप्रेजेंट नहीं किए थे। आगे बात करते हैं कि हमारे पास पूरा आ, काफी ज्यादा कंफ्यूजन बना रहा। कंफ्यूजन्स जो थे वो हेल्प किए डेवलपमेंट करने के लिए। ठीक, कौन सा बोला न्यू मोड ऑफ क्लासिफिकेशन, जो कंफ्यूजन लीनियस छोड़ के गए थे वही कंफ्यूजन व्हिटेकर के दिमाग में खटक गया। ठीक, व्हिटेकर के दिमाग में जब खटका तो व्हिटेकर ने क्या बोला कि फाइव किंगडम सिस्टम ला दिए और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, फाइव किंगडम सिस्टम या व्हिटेकर फाइव क्लासिफिकेशन सिस्टम के बारे में बताया गया। तो चलते हैं व्हिटेकर के फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम को डिटेल करते हैं पॉइंट टू पॉइंट्स। ठीक, अब देखो स्टूडेंट्स, अब बात आती है कि क्या है व्हिटेकर के पूरा क्लासिफिकेशन सिस्टम, क्या पूरा पूरा डिटेल क्लासिफिकेशन सिस्टम। अब ये आपके पास फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है। क्या है? फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है। इस फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम में आप सही तरीके से देखें तो आपको छोटे-छोटे पॉइंट्स नजर आएंगे। चलिए, हमने लाइट थोड़ा सा कम कर दिया है, अब आपको स्क्रीन पे सही से दिख रहा होगा। बात करें सबसे नंबर पॉइंट फर्स्ट की, हमको क्या दिखाई दे रहा होगा? हमको यहां से दिखाई दे रहा है नंबर फर्स्ट हमारे पास क्या है, ये हमारे पास है मोनेरा किंगडम। क्या है? मोनेरा किंगडम। इसको बोलते हैं फर्स्ट किंगडम। क्या बोलते हैं इसको? फर्स्ट किंगडम बोलते हैं। मोनेरा किंगडम का जो सेल स्ट्रक्चर होगा कैसा होगा? यूनिसेलुलर होंगे, प्रोकैरियोटिक होंगे। न्यूट्रिशन कैसा होगा? फोटोसिंथेटिक हो सकता है या फिर वो कैसे एब्जॉर्वेटिव फॉर्म में होंगे, यानी ये हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन को भी रिकमेंड करेंगे। मोमेंट की बात करेंगे तो फैजला द्वारा मोमेंट्स होता है जो ट्यूब्यूल प्रोटीन्स का बना होता है। तो याद रखना एमसीक्यू यहां से भी, क्या एमसीक्यू यहां से भी कि मोनेरा के अंदर पाए जाने वाले मोमेंट्स किसके द्वारा होते हैं? फैजला के द्वारा होते हैं, और ये फैजला के अंदर ट्यूब्यूल प्रोटीन लगा होता है। बात करें रिप्रोडक्शन की तो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन देखने के लिए मिलेगा। इसमें example bacteria, cyanobacteria, blue green algae आ जाएंगे। नंबर फर्स्ट। नंबर टू हमारे पास आता है प्रोटिस्टा। क्या आता है? प्रोटिस्टा की बात करेंगे, किंगडम प्रोटिस्टा। किंगडम प्रोटिस्टा का जो सेल स्ट्रक्चर होगा कैसा होगा? यूनिसेलुलर होंगे लेकिन यूकैरियोटिक्स होंगे। क्या होंगे? यूनिसेलुलर होंगे लेकिन यूकैरियोटिक्स होंगे। आगे बात करता है न्यूट्रिशन कैसा होगा? फोटोसिंथेटिक होगा, एब्जॉर्वेटिव फॉर्म में होगा। मूवमेंट्स की बात करेंगे, फ्लैजिला होगा, सिलिया होगा, एंड हमारे पास यहाँ पे, अ, सिलिया के बाद या फ्लैजेला, सिलिया एंड हमारे पास क्या मिल जाएगा यहाँ पे, हमारे पास एक और स्ट्रक्चर होता है स्पोडिया, क्या सुडोपोडिया कहते हैं, सुडोपोडिया भी देखने के लिए मिल जाएगा। रिप्रोडक्शन की बात करेंगे, रिप्रोडक्शन टू टाइप्स का होता है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों देखने के लिए मिलेंगे। अब बात करते हैं एग्जाम्पल में हमारे पास क्या होंगे, फाइटोप्लैंक्टन होंगे और जू प्लैंक्टन होंगे, यानी दो स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई देंगे एग्जाम्पल के फॉर्म में। ठीक, अब बात करते हैं तीसरे नंबर पे हमारे पास क्या होगा, फंजाई होगा, किंगडम फंजाई। किंगडम फंजाई की बात करते हैं, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है। क्या होता है स्टूडेंट, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होगा। सेल स्ट्रक्चर्स कैसा होगा, स्पेशली सेल स्ट्रक्चर्स के अंदर काइटिन का बना हुआ सेल वॉल देखने के लिए मिलेगा। एंड न्यूट्रिशन कैसा होगा, हेटेरोट्रॉपिक, एब्जॉर्बेटिव एंड सेप्रोबोइक के फॉर्म में होगा, या सेप्रोफाइटिक भी हो कह सकते हो इसको। ठीक, मूवमेंट्स कैसा होता है, नॉन मोटाइल होते हैं, यानी चलते फिरते नहीं है। रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एसेक्सुअल, सेक्सुअल। ठीक, एग्जाम्पल में यूनिसेलुलर ईस्ट हो जाएगा, मशरूम जो है वो आपका मल्टी सेलुलर हो जाएगा। ओके, चौथा हमारे पास आता है प्लांटी, क्या आता है, प्लांटी। सेल स्ट्रक्चर्स की बात करें कैसा होगा, सेलुलोज का बना हुआ सेल स्ट्रक्चर्स होता है और प्लास्टिड प्रेजेंट होगा, ये चीज याद रखना। अब बात करते हैं न्यूट्रिशन, ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होते हैं कुछ को छोड़ के। ठीक, हमारे पास मोमेंट्स कैसा देखा जाएगा, नॉन मोमेंट्स होंगे, इनके अंदर वो कोई भी लोकोमोटरी ऑर्गन प्रेजेंट नहीं होगा। ठीक, अगला है एग्जांपल की बात, रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन दोनों टाइप्स के होते हैं, सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों टाइप्स के। ठीक, आगे बात करते हैं algae, bryophytes, fern, gymnosperm, angiosperm, ये सारे सारे क्या हैं, हमारे प्लांट्स हैं। अब बात करें अगला animals, number five. Number five animals आएगा। सेल स्ट्रक्चर की बात करेंगे तो स्पेशली इनमें सेल स्ट्रक्चर्स के अंदर से प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी स्पेशल सेल मेम्ब्रेन देखने के लिए मिलता है, जो किसका बनाता है, प्रोटीन और लिपिड का डिजाइन होता है। लेकिन यहाँ पे सेल वॉल एब्सेंट होता है, लेकिन प्लास्टिड भी क्या होगा, एब्सेंट होगा। न्यूट्रिशन की बात करेंगे, हेट्रोफाइटिक होते हैं। कैसे होते हैं, हेट्रोफाइटिक होते हैं या हेट्रोट्रॉपिक होते हैं कह सकते हो। मूवमेंट्स कैसा होता है, ये मोटाइल होते हैं, हाइयर मोटाइल, मतलब उसान बोल्ट को जानते हो ना, कितना मतलब स्पेशली कुछ सेकंड्स में 100 मीटर की दूरी, तो यानी काफी तेज मोटाइल क्षमता इनमें देखने को मिलेगा। रिप्रोडक्शन की बात करेंगे, सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों मिलेंगे। हमको एग्जांपल स्पंज मिल जाएगा, इन्वर्टिब्रेट्स, वर्टिब्रेट्स और हमारे मल्टी सेलुलर जितने भी ऑर्गेनिज्म है वो आपको दिखाई दे देंगे। ठीक, ये अब था इसके पॉइंट्स। अब बढ़ते हैं आगे। अब हम लोग बढ़ेंगे कहां पे, स्पेशली हमारे पास आएगा विटेकर का सिस्टम। क्या आएगा, विटेकर सिस्टम आएगा। तो चलो आओ देखते हैं कि विटेकर सिस्टम क्या कहता है और उनके डिटेल स्ट्रक्चर्स कैसे होते हैं। ठीक, नंबर फर्स्ट हमारे पास यहां से हम लोग पॉइंट फर्स्ट करेंगे। क्या करेंगे, पॉइंट नंबर फर्स्ट को डील करेंगे।
सबसे पहले बात करता है कि जो फाइव किंगडम सिस्टम है उसको प्रपोज करने वाले साइंटिस्ट का नाम था क्या? विटेकर। कब? स्पेशल 1969 में। कब? 1969 में इसको प्रपोज किया गया था। अब बात करते हैं आगे, ठीक, स्पेशली ये किसके द्वारा डिजाइन किया गया था, ये बिल्ड किया गया था किस पे वर्क करके, किस पे? टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम पे। यानी जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो टू किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम पे बेस्ड था। ओके, अब बात करते हैं नंबर टू। नंबर टू हमारे पास आता है कि जो फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम है वो स्पेशली ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करता है। क्या करता है? ऑर्गेनिज्म को क्लासिफाई करता है। किसके किसके बेस पे? चलो आओ देखो, हमारे पास नंबर फर्स्ट कैरेक्टर कौन कौन होगा। नंबर फर्स्ट हमारे पास मोड ऑफ न्यूट्रिशन, भोजन कैसे लेता है उसके बेसिस पे डिजाइन करेंगे। दूसरा थैलस के ऑर्गेनाइजेशन कैसा होगा उसके बेसिस पे, सेल स्ट्रक्चर्स कैसा होता है उसके बेसिस पे, और हमारा अगला चौथा है पैलियोजेनेटिक रिलेशनशिप कैसा है उसके बारे में, एंड रिप्रोडक्शन। यानी ये पांच ऐसे सिम्टम्स होंगे जिसके बेसिस पे हमारे पास विटेकर ने अपने क्लासिफिकेशन सिस्टम को अरेंज किया। तो ये चीज याद रखना, ये पांचों सिस्टम आपको, पांचों ये फाइव किंगडम सिस्टम में ये पांच कैरेक्टर आपको पता होना चाहिए कि भाई साहब हमारे जो विटेकर थे, विटेकर ने क्या किया, ऑर्गेनिज्म को डिजाइन किया, क्लासिफाई किया कैरेक्टर के बेसिस पे। नंबर फर्स्ट कैरेक्टर आया मोड ऑफ न्यूट्रिशन, नंबर दो आया थैलस के ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, और तीसरा आया सेल स्ट्रक्चर्स, और चौथा आया पैलियोजेनेटिक रिलेशनशिप, एंड हमारे पास अगला आया यहाँ पे रिप्रोडक्शन के बेसिस पे। ठीक, आगे बढ़ते हैं नंबर नेक्स्ट। नंबर नेक्स्ट बोलता है कि ये हमारे पास कॉमन क्लासिफिकेशन सिस्टम की ग्रुपिंग की गई थी ऑर्गेनिज्म की, स्पेशली इनके सिंपल कैरेक्टर को, क्या इनके सिंपल कैरेक्टर को यहाँ पे देखा गया था, ये चीज ध्यान रखना, कोई विशेष कैरेक्टर नहीं थे, ये पांच ही कैरेक्टर थे। अगले पॉइंट्स में बात करते हैं, जो हमारे पास विटेकर की फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम आ गया, डिवाइडेड इनटू फाइव ग्रुप। कैसे? फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन को फाइव ग्रुप में डिजाइन किया गया। कौन कौन, हमने पीछे देखा था, यहां भी देख लेते हैं। किंगडम एनिमिलिया सबसे हाईएस्ट परफॉर्मेंस के साथ, किंगडम प्लांटी दूसरे नंबर पे, ठीक, हाईएस्ट परफॉर्मेंस के साथ, ठीक, एंड हमारे पास फंजाई हो जाएगा, प्रोटिस्टा हो जाएगा, एंड हमारे मोनेरा जिसको हम लोग बैक्टीरिया यानी आर्कियो बैक्टीरिया के फॉर्म में रखते हैं। अब बात करते हैं कि kingdom are divided into various sub group such as, यानी जो हमारे पास किंगडम था, क्या था, जो हमारा किंगडम था वो हमारे छोटे छोटे ग्रुप में डिजाइन हो गया था। नंबर फर्स्ट किंगडम किसमें बढ़ गया, फाइलम में डिजाइन हो गया। फाइलम किसमें बढ़ा, क्लासेस में बढ़ गया। क्लास आगे ऑर्डर में, ऑर्डर आगे फैमिली में, फैमिली जीनस को बना दिया, जीनस यहां से स्पीसीज बना दी। यानी ये छोटे छोटे हमारे क्या बने, सब हेरिचिकल कंडीशंस बन गए, हेरिचिकल कैटेगरी बन गए। ये हेरिचिकल कैटेगरी आगे चल के एक बेहतर क्लासिफिकेशन सिस्टम की नींव डाली, जो आज हम लोग मॉडर्न बायोलॉजी के अंतर्गत इसको पढ़ते हैं। क्या मॉडर्न बायोलॉजी के अंतर्गत हम लोग इसी पूरे ग्रुप सिस्टम को पढ़ते हैं, ये चीज आप ध्यान रहे, ठीक। अब यहां से ध्यान देना कि कैरेक्टर्स, क्या कैरेक्टर्स की बात कर रहा है, characteristics of five kingdom classification.
The five kingdom जो हमारे पास होते हैं उसके कैरेक्टर्स क्या क्या होते हैं, सिंपल तरीके से उसकी बात करेंगे। पहले बोल रहा है कि हमारे पास जो व्हिटेकर थे वो क्लासिफाइड किए फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम हो cell structures, mode of nutrition and हमारे पास मोड ऑफ रिप्रोडक्शन। ये बेस यूनिट थे। नंबर फर्स्ट यहां से देखना, माइकोप्लाज्मा क्या था? Mycoplasma bacteria, actinomycetes and cyanobacteria are blue green algae come under Monera. यानी हमारे पास क्या था, माइकोप्लाज्मा जो था बैक्टीरिया था, एक्टिनोमाइसिटीज थे एंड हमारे पास साइनोबैक्टीरिया था, ब्लू ग्रीन एल्गी थे। इनको कहां रखा गया? इनको भर के एक पेटी में बंद कर दिया गया, उस पेटी का नाम था किंगडम मोनेरा। दूसरे नंबर में हमने बात किया, दूसरे नंबर में किसको भरा गया, एक दूसरा पेटी तैयार किया गया, दूसरा बॉक्स तैयार किया गया, उसका नाम था हमारे पास किंगडम प्रोटिस्टा। क्या था? किंगडम प्रोटिस्टा था। ये देखो भाई साहब, भाई साहब मिस्टेक ना करे करो, ठीक। क्या था, इसको नोट्स में बना लेना, ठीक। किंगडम प्रोटिस्टा था। किंगडम प्रोटिस्टा में किसको भरा गया, यहाँ पे फाइटोजन्स, ठीक, फाइटोजन्स थे उनको भर दिया गया। हमारे पास फाइटोप्लैंक्टन थे उनको भर दिया गया, जू प्लैंक्टन थे उनको भर दिया गया। इनको भर के हम लोग जितने भी हमारे प्रोटोजोआन्स थे एंड फाइटोप्लैंक्टन थे एंड हमारे पास जू प्लैंक्टन थे, इनको हमने भर के एक ग्रुप <laughs> डिजाइन कर दिया। उस ग्रुप का नाम था स्पेशली किंगडम प्रोटिस्टा। हमारे पास तीसरे नंबर मिलता है कि एक और बॉक्स तैयार किया गया, उस बॉक्स का नाम था kingdom Monera, sorry fungi. Kingdom fungi के अंदर हम लोग क्या भरे, मोल्ड को भर दिए, मशरूम को भर दिए, जितने भी हमारे ईस्ट थे उनको भर दिए, ठीक, किसमें, किंगडम फंजाई में। अगला हमारे पास क्या था, हमारे पास एक और बॉक्स बनाया गया जिसका नाम था प्लांटी। क्या था, प्लांटी। प्लांटी के अंदर किसको भरा गया, एल्गी को रख दिया गया। यहाँ ब्रायोफाइट्स हो गए, फर्न हो गए, जिम्नोस्पर्म्स हो गए, मल्टी सेल्स, यूकैरियोटिक्स हमारे पास जितने भी प्लांट्स थे वो सारे सारे किसमें भरे गए, प्लांटी के अंतर्गत भर दिया गया। लास्ट स्टेप में हमारे पास आता है, लास्ट स्टेप में पांचवा हमारे पास एक बॉक्स बनाया गया, ठीक, जिसको बनाया गया क्या, एनिमिलिया बनाया गया। एनिमिलिया के अंतर्गत हम लोग स्पंज को भर दिए, इनवर्टिब्रेट भर दिए, वर्टिब्रेट को रख दिए एंड जितने भी हमारे मल्टी सेलुलर, क्या मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक सेल्स है, हमने उसके अंदर उसको भर भर के डाल दिया, ठीक। अब बात करते हैं अगले फीचर्स की। अगले फीचर्स में देखा जाए तो बोलता है क्या है कि फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन सिस्टम का चार्ट देखा जाए तो ये चार्ट है, ठीक। आप इसको चार्ट <laughs> नहीं है, ये डायरेक्टली आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। मैं कलर थोड़ा सा कम कर रहा हूँ, ठीक, मैं कलर थोड़ा सा कम कर रहा हूँ, आप इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं, ठीक। शायद आपको अब दिख रहा होगा, आप स्क्रीनशॉट जल्दी से कवर कर लीजिए, ठीक। तो आप अच्छे वाले स्टूडेंट्स हैं तो जल्दी से आप कवर कर लेंगे।
ठीक, हमने कलर वापस अपने जगह लगा दिया। ओके, अब देखो, अब हमने कलर भी लगा दिया, अब इसको आप पढ़ लेंगे। अगले फॉर्म में चलते हैं। अगले फॉर्म हमारे पास है criteria of five kingdom classification system, यानी कौन कौन सा क्राइटेरिया था अभी हमने देखा था, बट डिटेल देख लेते हैं। और डिटेल में क्या होगा, नंबर फर्स्ट क्राइटेरिया था सेल स्ट्रक्चर्स। ठीक, हमारे पास सेल स्ट्रक्चर्स कैसा होगा, हमको पता है कि भैया कि दो ही सेल स्ट्रक्चर्स होता है, या फिर वो प्रोकैरियोटिक्स होगा या फिर वो यूकैरियोटिक्स होगा, इसके ज्यादा कुछ नहीं, इससे अच्छा कुछ नहीं। एनिमल या प्लांट्स की बात नहीं करते हम लोग। एनिमल सेल, अभी एक पूछे ना सेल स्ट्रक्चर्स, तो बोल रहा है बच्चा कि सर एनिमल सेल और प्लांट सेल, उसको पता नहीं बुद्धू को कि एनिमल सेल प्लांट सेल नहीं, स्पेशली सेल स्ट्रक्चर का मतलब प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक्स। ठीक, तो हमारे पास यूकैरियोटिक और प्रोकैरियोटिक्स के बेसिस पे यहाँ पे ऑर्गेनिज्म के हमको किसको डिजाइन किया, बॉडी स्ट्रक्चर को डिजाइन किया, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन, वो भी कैसा, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। ठीक, अब बात करें दूसरा, यहां पे हमको डिजाइन किया गया मोड ऑफ न्यूट्रिशन। क्या मोड ऑफ न्यूट्रिशन, या फिर भैया वो कैसा होगा, फाइटो, क्या बोलते हैं इसको हम लोग बोलते हैं फोटो ऑटोट्रॉपी, या फिर जैसे प्लांटी होते हैं, या फिर वो कैसा होगा, एब्जर्वेटिव फॉर्म में होगा। ठीक, जैसे हम किसको क्या बोलते हैं, हम लोग इसको हेट्रोट्रॉपी बोलते हैं, जैसे फंजाई में होता है, एंड हेट्रोट्रॉपी हमारा होगा कैसे, एनिमल्स के अंतर्गत। ठीक, और एनजेटिव फॉर्म में हमारे पास एनिमल होगा। अब आगे बात करते हैं इकोलॉजिकली और लाइफ स्टाइल। भैया इकोलॉजिकल लाइफ स्टाइल में क्या होगा, वो प्रोड्यूसर होगा, प्रोड्यूसर मतलब पैदा करेगा, ठीक, मटेरियल को अपनी बॉडी में जनरेट करेगा, जैसे प्लांट्स होता है सनलाइट के प्रेजेंट में क्या करता है हमारे पास, और कार्बोहाइड्रेट बनाता है, पॉलीसेकेराइड बनाता है। ठीक, तो ये भैया प्रोड्यूसर हो सकता है, या फिर वो डीकम्पोजर हो सकता है, जैसे फंजाई है डीकम्पोज करता है, या फिर वो क्या होगा, कंज्यूमर्स होगा। क्या होगा वो, कंज्यूमर्स यानी एनिमल्स होगा। इसी में हमारा प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी और क्वांट्रिक हमारे कंज्यूमर्स नजर आएंगे। ओके, अब हमारे पास अगला बोल रहा है यहाँ पे पैलियोजेनेटिक रिलेशनशिप, यानी पैलियोजेनेटिक रिलेशनशिप कैसा होगा, इसको देखो, बोलता है कि प्रोकैरियोटिक टू यूकैरियोटिक्स, यानी जो हमारे प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक का फॉर्मेशन हुआ है, और यूनिसेलुलर टू मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म, यानी प्रोकैरियोटिक से यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हुआ है, एंड यूनिसेलुलर से मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन हुआ है। ये लाइन याद रखेंगे, कोई डाउट किसी को होगा तो बताएगा। ये हमारा हुआ पूरा का पूरा कंप्लीट अभी तक इंट्रोडक्शन। अब पढ़ते हैं हम लोग किंगडम मोनेरा को। किंगडम मोनेरा के बेसिस यह देखेंगे, अलग-अलग स्ट्रक्चर्स फॉर्म को देखेंगे क्या कहता है। तो चलो, हमने बेसिस पहले वीडियो में बताया था, बट यहां पे भी डिटेल कर देते हैं। ठीक, तो क्या कह रहा है यहाँ पे भाई साहब, कह रहे हैं कि जो किंगडम मोनेरा होता है इंक्लूड होते हैं सारे सारे, कैसे, जितने भी दुनिया के प्रोकैरियोटिक्स हैं वो सारे इंक्लूड होते हैं। जैसे हमारे माइकोप्लाज्मा हो गया, बैक्टीरिया हो गया, एक्टिनोमाइसिटीज हो गए, और साइनोबैक्टीरिया हो गया, ब्लू ग्रीन एल्गी हो गया। ठीक, ये कहाँ पाए जाएंगे, ये सारे सारे इंक्लूड होंगे हमारे प्रोकैरियोटिक्स के अंदर, और प्रोकैरियोटिक्स कहां पे इंक्लूड है हमारे मोनेरा के अंदर, ठीक। अब बोलता है कैरेक्टर, तो चलो भैया कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं। हमारे पास सेल स्ट्रक्चर्स नंबर फर्स्ट, तो नंबर फर्स्ट में सेल स्ट्रक्चर क्या आएगा भैया, ये कैसा होगा, यूनिसेल्स होगा, यूनिसेल फॉर्म में होगा, प्रोकैरियोटिक्स होगा और इनमें सेल वॉल प्रेजेंट होगा, presence of a cell wall या प्रेजेंस ए सेल वॉल होगा। आगे बोलता है जो सेल वॉल होता है दूसरे नंबर पे कि जो सेल वॉल होगा वो कंस्टिट्यूट करता है किसके साथ, अमीनो एसिड एंड पॉलीसेकेराइड्स, यानी पॉलीसेकेराइड और अमीनो एसिड पाए जाएंगे। नंबर अगला और बोल रहा है कि जो सेल होते हैं सेल के अंदर इन्वेलप पाए जाते हैं, एक लेयर होता है, ठीक, टाइप ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बेसिस पे, तो इनमें होल क्या स्पेशल यहाँ क्या मिलता है, प्रोटोप्लास्ट मिलता है। क्या मिलता है, प्रोटोप्लास्ट से कवर होता है और माइक्रोस्कोपिक सेल होते हैं। यदि इनको देखा जाए तो हमारे पास कितना मिलता है, माइक्रोस्कोपिक फॉर्म के साथ ये कवर होंगे, ये चीज आप ध्यान रखना, ठीक। और इनका माइक्रोन में लेंथ होता है 0.1 माइक्रोन के लगभग, ठीक। आगे बात करते हैं, अगला फॉर्म हो जाएगा, बोलता है इन मोरे-, मोनेरा, मोनेरा के अंदर genetic material is not organise होता है, ठीक, न्यूक्लियस यहाँ पे देखने के लिए नहीं मिलता, ठीक, ये चीज याद रखना। और बोलता है यहाँ पे कि इनके बॉडी के अंदर जो डीएनए होता है वो पूरी तरीके से नहीं पाया जाता, यानी यहाँ पे निक डीएनए, छोटा सा डीएनए पाया जाएगा, विदाउट किसके, हिस्टोन प्रोटीन यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा, नहीं मिलेगा, हिस्टोन प्रोटीन नहीं मिलता है, इसी के वजह से यहाँ पे सर्कुलर डीएनए देखने के लिए मिलता है। यदि हिस्टोन प्रोटीन होता तो उसका पूरा डीएनए पैकेजिंग हो जाता, ठीक, ये चीज आप ध्यान रखना। आगे बोल रहा है यहाँ पे कि हमारे पास अगला क्या बोल रहा है कि हमारे पास यहाँ पे मेम्ब्रेन बाउंड सेल ऑर्गेनेल्स नहीं होते, ऐसा कोई भी ऑर्गेनेल्स नहीं होगा, ऐसा कोई भी कोशिकांग नहीं होगा जिसमें कोई भी सेल मेम्ब्रेन के क्या पाए जाएंगे, यहाँ पे सेल मतलब सेल मेम्ब्रेन हो हमारे पास किसी के किसी भी ऑर्गेनेल्स के ऊपर ऑर्गेनेल मेम्ब्रेन बोल सकते हो, ठीक। अब बोल कहता है कि यहाँ पे हमारे पास माइटोटिक जो स्पेंडल होते हैं उनका फॉर्मेशन नहीं होता। कैसे होगा जब हमारे पास बोल ही रहा है पहले से कि यहाँ पे सेंट्रोसोम नहीं होगा, जब सेंट्रोसोम होगा नहीं करेगा तो स्पेंडल फाइबर बनेगा कैसे, जब स्पेंडल फाइबर नहीं बनेगा तो स्पेशली जो माइटोटिक डिवीजन है उसमें कोई भी पोलर फॉर्म क्रिएट ही नहीं होंगे, ठीक। आगे अगला फॉर्म कह रहा है मोमेंट्स कैसा होगा, मोमेंट्स भैया होगा फ्लैजिला के द्वारा होगा, ट्यूबुलर प्रोटीन लगे होते हैं, ठीक, ये चीज ध्यान रखना। और इसमें क्या फैजलिन बोलता है, क्या फैजलिन प्रोटीन हमारे पास होता है, स्पेशली ट्यूबुलिन प्रोटीन और फैजलिन प्रोटीन दोनों से मिलकर बने होते हैं। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करता है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन स्पेशली पाया जाएगा, ठीक, कौन कौन पाया जाएगा, यहाँ पे हेटेरोट्रॉपिक और ऑटोट्रॉपिक दोनों देखने के लिए मिलेंगे, ठीक। एंड बात करें नेक्स्ट टॉपिक में, नेक्स्ट टॉपिक कह रहा है कि हेटेरोट्रॉपिक में हमारे कैसा होता है, पैरासिटिक कंडीशन होता है, यानी पैरासाइट्स के रूप में काम करेंगे, और सेप्रोफाइटिक के सेप्रोफाइटिक यानी पैरासाइट्स के रूप में काम करते हैं, एंड ऑटोट्रॉपिक में वो क्या करते हैं, वो कीमोसिंथेसिस करते हैं। ये लाइन याद रखना, कौन सा, कीमोसिंथेसिस। एक बार पूछा था इसमें बी एमएससी के एग्जामिनेशंस में कि मैं एमएससी वाले क्वेश्चंस में पूछा था कि भैया हमारे पास कीमोसिंथेसिस किस किंगडम में होता है, तो याद रखना कि जो मोनेरा किंगडम होता है उसके अंदर ही कीमोसिंथेसिस होता है। ये लाइन आपको याद रहे, डाउट कभी भी आप नहीं करेंगे, ठीक। आगे, और कीमोसिंथेसिस नहीं होगा तो फोटोसिंथेसिस होगा। फोटोसिंथेसिस कब होगा? जब उसके अंदर हमारे पास include both aerobic and anaerobic respiration, यानी यहाँ पे एरोबिक और एनारोबिक रिस्पायरेशन दोनों देखने के लिए मिल जाता है, ठीक। आगे रिप्रोडक्शंस, कैसा रिप्रोडक्शंस, ये बोलो, देखो ये दो काम करते हैं, ये स्पेशली कन्वर्ट करने का काम करते हैं, इनमें एबिलिटी होता है, कन्वर्ट करते हैं D nitrogen into ammonia state, ammonia यानी नाइट्रोजन को डी नाइट्रोजन फॉर्म यानी अमोनिया स्टेट में कन्वर्ट करने का भी काम करते हैं। रिप्रोडक्शन, जनन कैसा होगा भैया? एसेक्सुअल होता है, कैसा होता है? एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करेगा, ठीक। आगे बात करते हैं एग्जांपल मोनेरा में, क्या मोनेरा में सारे सारे आर्कियो बैक्टीरिया और you bacteria आपको देखने के लिए मिल जाएंगे। ये लाइन आप याद रखेंगे, ठीक। चलते हैं अगले फॉर्म में। अगला फॉर्म हमारे पास क्या है? किंगडम प्रोटिस्टा है। क्या है? किंगडम प्रोटिस्टा है। किंगडम प्रोटिस्टा में क्या बोल रहा है? किंगडम प्रोटिस्टा में बोल रहा है कि इनमें इंक्लूड होते हैं सारे सारे कैसे? यूकैरियोटिक सेल्स। कैसे होते हैं? यूकैरियोटिक सेल्स। इसमें हम लोग क्या बोलते हैं, यहाँ पे हमको क्या मिल जाएगा? प्रोटोजोआन जितने हैं वो मिल जाएंगे, या फिर फाइटोप्लैंक्टन मिल जाएगा, या फिर हमको क्या मिलेगा? जू प्लैंक्टन मिल जाएगा, ठीक। यानी तीन लोगों से मिलकर हमारा बना होगा प्रोटिस्टा किंगडम, ठीक। आगे बात करते हैं कैरेक्टर्स के बारे में। तो चलो भाई कैरेक्टर्स को देख लेते हैं। कैरेक्टर में क्या आएगा? कैरेक्टर में सेल स्ट्रक्चर्स कैसा होगा? यूनिसेलुलर, ठीक, कैसा होगा? यूनिसेलुलर होगा, ये चीज आपको याद है। यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक सेल्स होगा, कैसा होगा? यूनिसेलुलर होगा, लेकिन यूकैरियोटिक सेल्स होगा। दूसरी बात करता है कि स्पेशली यहाँ पे वेल ऑर्गेनाइज्ड जेनेटिक मटेरियल मिलेगा, यानी जेनेटिक मटेरियल अच्छा हो जाएगा पहले से, ठीक। और यहाँ पे न्यूक्लियस देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। आगे बोलता है जो डीएनए होता है वो हिस्टोन प्रोटीन के साथ और क्या होता है एसिटोटेड, मतलब सॉरी क्या बोला, हाँ, यहाँ पे हमारा जो डीएनए है वो हिस्टोन प्रोटीन के साथ हमारे पास साथ में आ, हो जाएगा, यानी साथ में रहने लगेगा, यानी यहाँ पे डीएनए पैकेजिंग देखने के लिए मिलेगा, ठीक। आगे बोलता है यहाँ पे कि सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगा, स्पेशली टू टाइप्स में। कैसा? टू टाइप्स में। यहाँ पे प्लाज्मा मेम्ब्रेन का इनर मेम्ब्रेन और आउटर मेम्ब्रेन भी आपको देखने के लिए मिल जाएगा, ठीक। आगे बात करते हैं मूवमेंट्स की, तो मूवमेंट्स कैसा होगा? फैजिला द्वारा होगा, सिलिया द्वारा होगा, इसमें मूवमेंट्स मिलेंगे, ठीक। और यहाँ पे सुडोपोडिया भी मिल जाएगा, कूटपाद क्या बोलते हैं उसको हिंदी में, कूटपाद, ठीक, तो कूटपाद भी मिल जाएगा, ये भी लाइन याद रखना। आगे बोल रहा है फैजला जो होगा वो 11 हमारे पास स्ट्रक्चर्स में होगा, ठीक, जो उनका ऑर्गेनाइजेशन होगा नाइन प्लस टू होगा, ये भी पूछता है, ये भी आप एमसीक्यू के लिए जा सकते हो बेस्ट क्वेश्चन में, ठीक। और स्पेशल माइक्रोट्यूब्यूल्स के बने होते हैं, कैसे होते हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स के बने होते हैं। और इसमें जो प्रोटीन्स होता है वो कौन सा होता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन लगा होता है। कैसा लगा होता है, ट्यूबुलिन प्रोटीन लगा होता है, ठीक। मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करेंगे, न्यूट्रिशन में स्पेशल यहाँ पे एब्जॉर्बेशन की एक्टिविटी होता है या फिर वो फोटोसिंथेसिस करे, क्या करे, फोटोसिंथेसिस करे या फिर मटेरियल को एब्जॉर्ब करे, ये चाहिए याद रखना। अब उसमें बाद जो यहाँ पे नोट करके लिख लेना कि हमारे पास नोट में क्या होगा कि जो मेरे पास यूग्लिना होता है, यूग्लिना लाइक ऑर्गेनिज्म, ठीक, organism have a double mode of nutrition, ये डबल मोड ऑफ न्यूट्रिशन को रिकमेंड करता है। ये होलो कैसा, होलोफाइटिक भी है और ये फोटोसिंथेटिक भी रिकमेंड करता है। होलोफाइटिक और सेंथो क्या, होलोफाइटिक और यहाँ पे फोटोसिंथेटिक इन लाइट कंडीशंस में, ठीक, एंड यहाँ पे होलोजोइक एब्सेंस ऑफ मतलब एब्सेंट ऑफ लाइट कंडीशंस में, ठीक, ये चीज आप याद रखना। और ये क्या करता है, जितने भी ऑर्गेनिक मटेरियल होते हैं, ठीक, उसको वो क्या करता है, डीकम्पोज करता है, यानी खत्म कर देता है, एब्जॉर्ब मतलब बॉडी में लेगा और बॉडी के साथ उसको खा पी के मस्त हो जाएगा, ठीक। अब आगे अगले नंबर पे रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन में देखेंगे तो कैसा होगा, एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों मिलेगा, ठीक। और यहाँ मिलता क्या है, यहाँ पे एम्ब्रियो डेवलपमेंट नहीं होगा, ठीक। और बोलता क्या है यहाँ पे टिश्यू, क्या बोलते हैं इसको, टिश्यू सिस्टम एब्सेंट होते हैं, ये लाइन याद रखना कि यहाँ पे टिश्यू सिस्टम देखने के लिए नहीं मिलेगा। एग्जाम्पल में क्या है, जितने भी प्रोटिस्टा के अंतर्गत एग्जाम्पल है उसमें क्या प्लाज्मोडियम हो जाएगा, जिसको मलेरिया जिससे होता है, हमारे पास यूग्लिना हो जाएगा, यहाँ पे, अ, हमारे पास अमीबा हो जाएगा, एंटअमीबा हो जाएगा, ट्रिपेनोसोमा हो जाएगा, यानी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गेनिज्म आपके लिए है, ठीक। अब हम लोग किसकी बात करते हैं, हम लोग बात करते हैं हमारे पास अगला क्या है, प्रोटिस्टा, ठीक। सब ग्रुप हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रोटिस्टा। प्रोटिस्टा की सब ग्रुप की कंडीशंस की बात करते हैं, ठीक। तो प्रोटिस्टा सब ग्रुप स्पेशली डिजाइन किया गया है, तो स्पेशली इसके यहाँ पे कुछ ग्रुप हैं, जैसे प्रोटोजोआन्स की बात करेंगे तो प्रोटोजोआन्स एक ग्रुप है, ठीक। उसके बाद हमारे पास क्या है, डाइनोफ्लैजिलेटेड हमारे पास क्या है, एक ग्रुप है, ठीक। उसके बाद हमारा क्या है, यूनाइट एक ग्रुप है। तो ये ग्रुप है, आप इसको स्क्रीनशॉट करके आप पढ़ सकते हैं, ठीक। और हमारे पास क्या है यहाँ पे क्राइसोफाइट्स भी हमारे पास ग्रुप है, और स्लाइम मोड्स भी हमारे पास क्या है, एक ग्रुप है। ये लाइन आप याद रखेंगे, दोनों को मैंने पढ़ाया है, आप पिछले वीडियो में इसको देखे होंगे, ठीक। अब बात करते हैं किंगडम फंजाई की। तो आखिरकार किंगडम फंजाई जो है वो हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंस है, इसको भी ध्यान देना होगा। किंगडम फंजाई है, किंगडम फंजाई में स्पेशली कौन आएगा, मोल्ड आ जाएंगे, जितने भी मोल्ड्स होते हैं वो, मशरूम आ जाएगा और ईस्ट भी आ जाएंगे। और इनको कहाँ रखा जाता है, फिल अंडर दिस किंगडम, यानी इस किंगडम के अंतर्गत हम लोग रखेंगे। बात करेंगे कैरेक्टर्स के बेसिस पे, तो कैरेक्टर में यहाँ पे सेल स्ट्रक्चर्स में कैसा आ जाएगा, मल्टी सेलुलर होगा, यूकैरियोटिक्स होगा। और इनके बॉडी के ऊपर बोल रहा है कि काइटिनियस सेल वॉल देखने को मिलेगा, क्लिक पॉइंट्स हैं किसके, काइटेनियस सेल वॉल देखने को मिलेगा। और नॉन सेलुलिक, कैसे नॉन सेलुलिक की बात करता है, नॉन सेलुलिक जो हमारे यहाँ पे पॉलीसेकेराइड कंडीशन मिलेंगे, ठीक। अब बोल क्या रहा है, यहाँ पे हमारे पास सेलुलोज होता है लेकिन कुछ स्पीसीज में होता है, कुछ में सेलुलोज नहीं होता है, ठीक। और बोल रहा है कि जो बॉडी होगा कैसा होगा, फिलामेंटस होगा, ठीक, जिसे हम लोग क्या बोलेंगे, माइसीलियम बोलेंगे। तो ये भी आईएमपी आपके लिए है कि माइसीलियम कहाँ होता है, तो हमारे पास जितने भी फंजाई होते हैं उनके बॉडी के फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स को हम लोग माइसीलियम बोलते हैं, ओके, ठीक। अब बोल क्या रहा है यहाँ पे मल्टी सेलुलर, ठीक, क्या मल्टी सेलुलर और मल्टी न्यूक्लिएट हमारे पास क्या होंगे, हाइपा पाया जाएगा। हाइपा क्या होते हैं ध्यान देना, जैसे ये हमारे पास कोई फंजाई है, क्या है ये हमारे पास कोई फंजाई है, ठीक, क्या है ये हमारे पास कोई फंजाई स्ट्रक्चर दिख रहा है, ठीक, क्या है ये हमारे पास कोई भी फंजाई स्ट्रक्चर्स हैं। अब यहाँ पे ये फंजाई दिख रहा है, क्या ये फंजाई है, तो ये जो स्ट्रक्चर्स है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, एक पार्ट को दूसरे पार्ट से जुड़ रहा होता है तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हाइफी, ठीक, ये हमारा हाइफी हो जाएगा। और पूरे पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, माइसीलियम बोलते हैं। और अगला बोल रहा है यहाँ पे देखो, बोल रहा है कि इसके अंदर स्मॉल न्यूक्लियाइज होते हैं और यहाँ पे इंटर न्यूक्लियर, यहाँ पे हमारे का स्पेंडल्स दिखाई देते हैं। गोल्जी अपर्चर इनमें देखने के लिए मिल जाते हैं, क्या गोल्जी अपर्चर देखने के लिए मिल जाएगा, वो भी गोल्जी बॉडी के फॉर्म में, छोटे छोटे स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में, ठीक। अब बोल क्या रहा है कि यहाँ पे हमारे पास सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होगा, ठीक, कैसा इनका सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन होता है, और इनमें स्पेशली टू एनवेलप, मतलब टू एनवेलप टाइप्स देखने के लिए मिल जाता है, ठीक। अब मूवमेंट्स की बात करेंगे, नॉन मोटाइल्स होते हैं, मोड ऑफ न्यूट्रिशन की बात करेंगे तो स्पेशल हेटेरोट्रॉपिक होते हैं, एब्जर्वेटिव होते हैं और सेप्रोबायोटिक विथ कंडीशन को रिकमेंड करते हैं। रिप्रोडक्शन की बात करेंगे तो रिप्रोडक्शन में कैसा होता है, इनका जो रिप्रोडक्शन कंडीशन होता है वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों होगा, ठीक। और बात करेंगे इनमें जो टिश्यूज होते हैं उनका अंतर यानी उनका डिफ्रेंशिएशन नहीं होता, ठीक, वो केवल यहाँ पे सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन के बेसिस पे ही रहते हैं, ठीक। आगे बात करना यहाँ पे स्टोर, यानी इनके बॉडी के अंदर स्टोर मटेरियल जो होता है वो ग्लाइकोजन एंड फैट के रूप फॉर्म में होता है, यानी एक एमसीक्यू तो यहां से भी आता है, ये लाइन याद रखना, कभी पूछे कि एमसीक्यू पूछ रहा है तो आपको याद हो कि एमसीक्यू क्या है। यहाँ पे ग्लाइकोजन एंड फैट के बारे में बोले कि हमारे पास जो हमारा फंजाई है उसमें हमारे पास स्टोरेज रिजर्व फूड मटेरियल कौन सा है, तो रिजर्व फूड मटेरियल के रूप में आपके पास क्या होना चाहिए, दो पार्ट होने चाहिए, ग्लाइकोजन एंड फैट। एग्जाम्पल की बात करेंगे, जितने भी हमारे यूजफुल फंगस हैं जैसे जैसे पैक्सीनिया क्या है यहाँ पे पक्सीनिया जो है वो बात करें, पेनिसिलियम की बात करें, ठीक, ये एल्बुगो की बात करें, ये सब क्या है, फंजाई ही तो है, ठीक। आप B.Sc. 1st Year में इसको सही तरीके से पढ़ते हैं, ठीक। अब देखो किंगडम 5 की बात करा प्लांटी, तो प्लांटी के अंदर इंक्लूड हो जाएंगे क्या, इन, हमारे पास algae, bryophytes, fern, gymnosperms and multi cells, जितने भी हमारे यूकैरियोटिक्स होते हैं वो। अब हमारे पास जो प्लांट्स हैं उनमें देखा जाता है कहाँ पे रहेंगे, लैंड में रहेंगे या फिर सी में रहेंगे, ठीक। अब फ्रेश वाटर पे रहते हैं, इनकी बात करते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास कैरेक्टर में देखते हैं क्या है, सेल स्ट्रक्चर्स। कैसे ये सेल स्ट्रक्चर्स की बात करें, सेल स्ट्रक्चर में नंबर फर्स्ट हमारे पास आएगा मल्टी सेलुलर यूकैरियोटिक सेल्स होंगे, ठीक। इनकी बॉडी कैसे होती है, स्पेशली फॉर्मलेस रेगुलर, ठीक, रेगुलर नहीं होता, अनरेगुलर कंडीशन होता है। और इनकी बॉडी बनी होती है किसकी, सेल वॉल खासकर सेल, अ, कैसा, सेलुलोजिक की बनी होती है, यानी सेलुलोज की बनी होगी। और स्पेशली इनके बॉडी में प्लास्टिड होता है, फोटो से, अ, सिंथेटिक पिगमेंट देखने के लिए मिल जाता है। अब बात करेंगे यहाँ पे हमारे पास, अ, मो-, मोमेंट्स की, तो नो मोटाइल, कोई चलता फिरता पेड़ नहीं दिखता। अ, बात करें न्यूट-, यहाँ पे न्यूट्रिशन की, तो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एसेक्सुअल सेक्सुअल दोनों होगा, ठीक। आगे बात करते हैं स्पोर फॉर्मेशन भैया होगा, लोअर प्लांट्स में होगा, हायर प्लांट्स में एब्सेंट होगा, ठीक। एम्ब्रियो डेवलपमेंट भी होता है, किसमें, लोअर प्लांट में नहीं होगा, हायर प्लांट में होगा। अब बोलता है रिजर्व फूड मटेरियल कौन होगा, स्पेशली स्टार्च होगा और फैट होगा, तो I am P यहाँ भी, ठीक, स्टार्च और फैट प्लांट के अंतर्गत, ओके। हमारे पास एग्जाम्पल में जितने भी मॉसेस हैं, फर्न हैं हमारे पास, और कार्निफेर्न हैं, वो हो जाएंगे, और फ्लावरिंग प्लांट्स हैं वो देखने के लिए मिल जाएंगे। अब बात करते हैं इन-, आ, अगला है हमारे पास किंगडम एनिमिलिया। क्या है, किंगडम एनिमिलिया। किंगडम एनिमिलिया के अंतर्गत आप जानते हैं स्पंज आते हैं, और सारे सारे स्पंज के अंदर रख लेंगे, और मेटाजोआ और मतलब हमारे पास क्या हो जाएंगे, इनवर्टिब्रेट और वर्टिब्रेट्स हो जाएंगे। और इनमें जानते हैं कैरेक्टर्स के बारे में कैसा होगा, मल्टीसेलुलर होगा, यूकैरियोटिक्स, यहाँ पे सेल वॉल एब्सेंट होगा, ठीक, यहाँ पे प्लास्टिड एब्सेंट होगा, ठीक, बॉडी वॉल कैसा होगा, रेगुलर होगा, ठीक, इंटरनल ऑर्गन पाया जाएगा, ठीक। हमारे पास क्या होगा, यहाँ पे सेंट्रियोल क्या होगा, पाया जाएगा सेल्स के अंदर। मूवमेंट्स कैसा होगा, पाया जाएगा। न्यूट्रिशन कैसा होगा भैया, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होगा, कैसा होगा, हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन होगा, ठीक। आगे रिप्रोडक्शन की बात करते हैं, दोनों टाइप मिलेगा, एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों टाइप, ठीक। आगे जो रिजर्व फूड मटेरियल होगा वो स्टार्च होगा और फैट होता है। कैसा होता है, स्टार्च और फैट होता है, लेकिन ग्लाइकोजन भी होता है। जैसे हमारी बॉडी में क्या है, ग्लाइकोजन स्टार्च मटेरियल, मतलब स्टोरेज मटेरियल हमारे बॉडी में क्या है, ग्लाइकोजन है, ठीक। और ये रिस्पॉन्स करते हैं क्या, स्टिमुली स्पेशली क्विकली ना, ये किसी भी मैसेज को क्विकली क्या करते हैं, रिस्पॉन्स करते हैं, ठीक। और इनमें एम्ब्रियो स्टेज देखने को मिलेगा कहाँ पे, हायर प्ला-, हायर एनिमल के अंतर्गत। बात करते हैं यहाँ पे हम एग्जाम्पल्स की, तो एग्जाम्पल हमारे पास क्या होगा, ढेर सारे एग्जाम्पल्स हैं, अब देख लीजिए, ठीक।
अब हमारे पास क्या है, एडवांटेज की बात कर रहा है। एडवांटेज क्या है, तो भैया इसको आप टाइम काफ़ी हो गया, चालीस मिनट से ज़्यादा हो गया है, तो आप इसको एक बार पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट आप कर लो, मैं आपको करवा देता हूँ। ठीक, ये आपको हो गया, मैं इसको पढ़ाई दिया हूँ ऐसे। ठीक, ये लिमिटेशंस हैं, तो लिमिटेशन भी आप ध्यान दीजिएगा। ठीक, ये छोटे-छोटे लिमिटेशंस हैं और ये आपका टॉपिक क्लियर हुआ आज का। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वाले टॉपिक में लेके आपके लिए एक नया वीडियो। तब तक के लिए take care, bye bye and जय हिंद।